प्रेरितों के काम अध्याए 11 वच्छन 26 हम बढ़ेंगे और यहाँ पर लिखा है हम बढ़ते हैं कि चेले अब चेलों का मतलब है कि मसीही के पीशे चलने वाले या सीखने वाला लिखा है और चेले सबसे पहले अन्ताकिया में ही मसीही कहलाए अब पॉलस और सिलास अन्ताकिया में थे और कुछ महीनों से सुस्समाचार का परचार कर रहे थे वो लोगों के बीच जाके अरादनाए करते थे परचार करते थे सैकड़ों लोग उनके द्वारा प्रमेशे येशु मसी को सविकार कर रहे और उन्होंने कलीसियाओं को स्थापित किया और उस खेतर के बाकी लोग उन्हें मसीही कहने लगे मसीही के पीशे चलने वाले मसीही येशु के चेले हमें मसीह जीवन कैसे जीना चाहिए कुछ साल पहले मैंने एक लड़की के बारे में सोना था जिसके दिल में ये बड़ी इच्छा थी कि वैं म्यूजिक को बजाना सीखे और उसके अंदर संगीत की योगयता थी लेकिन 20 साल बाद उसके प्रोशियों को उसके गीत को संगीत को जहलना पड़ा क्यों क्योंकि उसने सारे संगीत को खराब कर दिया था अब हसल में हुआ क्या था उसने अपने पांचों उंगलों से अभियास करके कभी भी संगर्ष नहीं किया और ना म्यूजिक सीख पाई उसने संगीत सीखने को नजर अंदाज कर दिया था अब आप में से बहुत ऐसे लोग हैं जिनी के अंदर मसीह जीवन जीने की बड़ी अच्छा है आप मसी होना चाहते हैं और अच्छे से मसीह जीवन जीना चाहते हैं लेकिन आपने कभी नहीं सिखा कि मसीही जीवन जीना चाहिए, लेकिन नहीं सिखाया गया कि कैसे, मैंने एक औरत के बारे में सुना था, जिसने कहा कि हमारा पस्टर बहुत ही अच्छा है, हमारा पस्टर बहुत अच्छा है, उसकी सेव कई बहुत बढ़िया है, और हम सब उ पाय कि वैस्ट चाहते क्या है कि हम करें और आज रात मैं चाहता हूँ कि आप बड़े ध्यान से सुने कि हमें मसीही जीवन कैसे जीना चाहिए। आपको विरास्त में नहीं मिलती है ये लवो और मास या मनुच्छे के इश्या से नहीं है जैसे सुनी मुझे आप ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते हैं कि जिससे आप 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 में प्रमिशर के राज़े के अधिकारी बन जाएं आप चर जा सकते हैं आप एक अच्छे जीवन गुजार सकते हैं आप एक अच्छे बले इनसान बन के रहा सकते हैं लेकिन ये सब आपको मसीह नहीं बनाता है आपके अंदर मसीह जीवन के सारे च्रितर हो सकते हैं लेकिन ये भी आपको मसीह नहीं बनाता है अमेरिका के अंदर बहुत से लोग हैं जो अपने अपको मसीह कहते हैं लेकिन अगर उन्हें बाइबल के दार से देखा जाए तो वह मसीह बिलकुल भी नहीं है वह नए सेरे से पैदा नहीं हुए हैं उन्होंने मसीह को अपने दिल में ग्रहन नहीं किया है अगर उनका दिहान तो जाता है तो वह स्वर्ग में कभी नहीं जाएंगे अब मसीही वो है जो व्यक्ति का तुरूप में प्रभु यिश्यू को जानता है और उसके साथ उसका सबंद है मसीही वो है जिसने फैसला किया है मसीही को अपने जीवन में लेने का और उसके पीशे चलने का चाहे कुछ भी हो आपने उसे सविकार किया है आपने अपना जीवन उसे समर्पत कर दिया है अब सबसे पहली बात कि मसीही वो है जिसने चुनाव किया है फैसला किया है आपने फैसला किया है जीवित खुदा को अपने जीवन में लेने का आपने मसी यसु को अपने जीवन में सविकार किया है और ये पहला कदम है मसीही में आने का क्या आपके साथ ऐसा हुआ है? कि आपके जीवन में कवी ऐसा समाया है जब आपने पस्चा ताप किया है, जब आपने ये माना है कि आप गुनेगार है, जब आपने काया कि खुदा मैं अपने गुनाहों से मुड़ने के लिए तैयार हूँ, और फिर विश्वास के साथ आपने प्रभीशु को अपने जीव आत्मा मिलता है जो आपको एक नया सवभाव देता है नया जीवन देता है और फिर आपको मिलती है ताकत मसीही जीवन जीने के लिए अब कोई भी मसीही जीवन नहीं जी सकता है जब तक वेह क्रूस के पास नहीं आया है और प्रभी इशु को सविकार नहीं किया है مسیحی صلیب پر हमारे लिये बलिदान हुआ उसने अपना लहू हमारी खातर दिया और अब आपको आना है और उस लहू को यिशुमसیश को सबीकार करना अपने जीवन में और अपनी इच्छा से कहना है कि हाँ मैं अपने किचा से युश्व मुसिषा को सविकार करूंगा मैं अपना जीवन युश्व मुसिषा को दूँगा और फिर इसके बाद कुछ और होना आपके जीवन में बहुत जरूरी है और वो दूसरी बात है कि आपके जीवन में बदलाव आ जाए双 बाइबल बताती है कि पुरानी बातें जाती रही देखो सब नई हो गई है एक बदलाव आपके जीवन में आना बहुत जरूरी है आपके विवहार में बदलाव प्रमेशर के प्रति आपके विवहार में बदलाव सबसे जारा आप प्रमेशर से प्यार करेंगे पहला स्थान आप प्रमिशर को देंगे अपने जिंदगी के फैंसलों में और चुनाओं में अपने प्रती आपके विभार में बदलाव आना चाहिए आपके जीवन में सबसे पहले सवार्थ खत्म होगा आप अब सवार्थी नहीं रहें अब आप कुछ भी नहीं करेंगे सिर्फ अपने आपको खुश करने के लिए और अपने मतलब के लिए अपने प्रोसी के प्रती आपके विभार में बदलाव आना चाहिए अपने प्रोसी को अपने सम्मान प्यार करना होगा और इसलिए आपके जीवन में बदलाव होना बहुत जरूरी है पुरानी बातें जाती रही, देखो सब नई हो गई है और अगर आपके जीवन में बदलाव का कोई निशान नहीं है तो अच्छा होगा कि आप अपने जीवन को परखें कि आप सच में मसी हैं या नहीं अगर आपका जीवन नहीं बदलाव है अगर आपके जीवन से वो फालतपन नहीं हो रहे हैं जो आपके जीवन में होने चाहिए थे पुवित्र आत्मा मिलने से तो बला होगा कि आप विचार करें कि आपने सच में मसीख को पाया है या नहीं क्योंकि खुदा की संतान के अंदर बदलाव बहुत जरूरी है प्रभू येश्यों ने कहा कि उनके फलों से तुम उने जान लोगे उनके फलों से ये फल क्या है और ट्वित्र आत्मा के फल ये है प्रेम, शांती, आनंद और ये ये सब क्या आप मसीख जीवन जी रहे है क्या आपने अपको प्रभूश्यों मसीख को दे दिया है क्या आपने प्रभूश्यों मसीख के साथ रिष्टा काइम कर लिया है और क्या आपके जीने के तरीके में आपके विवहार में कोई बद्रावाया है और अगर नहीं तो हो सकता है कि आप मसीही नहीं हैं आप शायद सोचें कि आप मसीही हैं लेकिन आप नहीं हैं क्योंकि मसी वो है जिसने प्रभी यशू को अपने जीवन में सविकार किया है और एक बदलाव उसके जीवन में अब दिखाई देता है। अब तीसरी बात मसी ही वो है जिसने अपने जीवन में एक चुनोती को सविकार किया है। चुनोती प्रभी यशू मसी ही की। प्रभी येशू मसीह ने कहा है कि जो को ने को पीशी ओना चाहता है, वे अपने आपका इंकार करे, अपनी सलीब उठाए और मेरे पीशी होले प्रभी येशू कहते हैं कि अगर आप मेरी चुड़ोंती, सविकार करने और मेरे लिए जीने के लिए तैयार नहीं है तो आप मेरे चिले नहीं हो सकते हैं जब कभी भी बीड इश्यू के आसबा से कटी होती थी और बीड बहुत बढ़ी हो जाती थी तो प्रभी इश्यू कहते थे एक मिनिट रोकिए वो कहते कि अगर आप मेरे पीशी होना चाहते तो आपको अपने अपका इंकार करना होगा और एक ग्रूप शोड के चला जाता और अगर फिर भी बीड जादा होती तो वो फिर कहते कि अगर आप मेरे पीशी होना चाहते हैं तो अपनी क्रूस को उठाओ और हर रोज मेरे पीशे हो और बजे हुए लोग ये सुनके भाग जाते थे क्योंकि मैं सलीब उठाने के लिए तयार नहीं थे वो फांसी के फंदे को चूमने के लिए तयार नहीं थे अगर आपको मेरे पीशे चलना है तो आपको इस सलीब को उठाना होगा फांसी के फंदे को अपने गले में लेकर चलना होगा एक कफन सर पे बांद के चलना होगा और बहुत लोग ये सब करने के लिए तयार नहीं है बहुत से लोग सुस्तों माचान के लिए खड़े होने के लिए तयार नहीं है आज रात मैं आपसे पूछना चाता हूँ क्या आपको यकीन है क्या आप मसीही है क्या आपको विश्वाश है क्या आपके गुनाह माफ हो गए है ठीक है इसे कहते हैं मसीही मसीही आपके जीवन में रह रहा है और वक्तिकत रूप में उसका अनुपव करना और जिसके जीवन में बदलाव है वो मसीही है लेकिन मसीही जीवन कैसे जीना चाहिए ये एक दूसरी बात है मसीही जीवन कैसे जीना चाहिए तो सुनिए मुझे, बाइबल कहते हैं कि जब आप इश्यू मसीह को सविकार करते हैं तो आपके उसके साथ शादी हो जाती है वै दुलहा हैं और हम उसके दुलहन हैं और फिर शुरू होते हैं वैसाल जब हम उसके लिए जीते हैं और उसके पीशे चलना शुरू करते हैं और अगर आप बढ़ना जाते हैं तो आपको कुछ आग्याओं का पालन करना होगा मसीह में बढ़ने के लिए आप एक बच्चे की तरह बढ़ते हैं बाइबल कहती है कि जब आप मसीह को सविकार करते हैं तो आप बिल्कुल एक बच्चे की तरह होते हैं आप बिल्कुल एक बच्चे की तरह होते हैं आप पले बड़े मसीह नहीं होते हैं जब आप चर्च में जाते हैं, मसीह को सभिकार करने के बाद, तो हो सकता है कि कुछ विश्वाशी वगां कहें, कि पता नहीं, ये मांदा लगातार आएगा भी कि नहीं. ऐसा बिल्कुल ना करें आप ने विश्वाशों का स्वागत करें उन्हें प्यार करें उन्हें खुश करें उन्ती मदद करें कि वैं और भी आगे बढ़ें जब मेरे शोटे बच्चे ने सबसे पहला शब्द मुँझे निकाला तो उसने कहा डै डै उसने बिल्कुल ऐसे ही कहा था मैं बिल्कुल उसके पास ही था जब उसने ये शब्द कहा था डै डै हमारी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था उसने बोलना सीख लिया था डै डै लेकिन मान लीजे कि 20 साल बाद मैं मेरे पासा था और कहता है डै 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 इसका मतर होगा कि कुछ गलत है लेकिन आप इसे बहुत लोग बिल्कुल ऐसे ही है आप बिल्कुल भी बड़े नहीं हुए हैं 20 साल मसी होने के बावजुद भी अप फिर भी कहते हैं डै डै आप रुख गए हैं आप आगे नहीं बड़े हैं आप प्राथन सबागे ले जाते हैं और सेवर कहता है कि आप एक वच्चन बोलें जो आपने याद किया है कोई बोल देता है यहुनात 3-16 और आप कहते हैं ओ उसने मेरा वच्चन ले लिया चुरा लिया आपको सिर्फ वह ही आता था आपने बाइबल को नहीं सीखा है और अगर कोई कहते है कि आप दूा करो तो आप कहते हैं ओ मुझे माफ करना मुझे दूा नहीं आति में दूा नहीं कर सकता और फिर आप मसीष होने का दावा करते है मसीष जिवन एक बड़ाउतरी का जिवन है हम एक बच्चे के रूप में शुरू करते हैं और प्रमेशर के ज्ञान और बुद्धी में बढ़ते चले जाते हैं आपको चुरूली नियम सबसे पहला नियम है प्राथना हर रोज हमें प्राथना में समय बिताना चाहिए चेले प्रभी शुके पास आये और कहा कि प्रभू हमें प्राथना करना सिखाओ आपको चलना सीखना होता है आपको साइकल चलना सीखना पड़ता है घुरुसवारी भी आपको सीखनी पड़ती है ऐसे ही दुआ भी आपको सीखनी पड़ेगी बिल्कुल ऐसे ही आप दुआ करना भी सीखते हैं प्रभो हमें प्रात्ना करना सिखाओ याद रखें कि ये मसीह जीवन आपको अकेले जीने की जुरूरत नहीं है पवित्र आत्मा आपके साथ रहता है जैसे मैंने पहरे भी बताया था कि जब आप रविश्वसी को ग्रैन करते हैं तो पवित्र आत्मा आपके अंदर आता है वो रखें को बल देता है तसली देता है कि आप मसीह जीवन जी सकें अभी पवित्र आत्मा आपके दुआउं में भी आपके मदद करता है पुवित्र वचन कहता है कि इस रिती से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करता है क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रात्ना किस रिती से करना जाएए परन्तु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भर के जो ब्यान से बाहर है हमारे लिए बिनती करता है पवित्र आत्मा प्रात्ना में हमारी मदद करता है बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि प्रात्ना करने के लिए मेरा मन नहीं करता है जब कभी मेरा मन करता है मैं तब प्रात्ना करता हूँ लेकिन आप गलत हैं आपके पास खास जगे होनी चाहिए और खास वक्त होना चाहिए हर रोज परासना करने के लिए और फिर दूसरी बात वचन को पढ़ते रहें अब पवित्र बाइबल का मकसद है प्रभीशू के गुआई देना पवित्र बाइबल उत्पती से लेकर प्रभीशू की तरफ ही इशारा करती है अयूब कहता है कि मैंने उसके वचन अपनी इशा से कहीं अधिक काम के जानकर स्रक्षित रखे हैं अब बाइबल कहते हैं कि हम सिर्फ श्रीरिक तोर पर ही पलते बढ़ते नहीं है हमारे अंदर एक आत्मा है श्रीरिक तोर पर हमारे पास आंके हैं, हाथ हैं, कान हैं, नाक हैं, पैर हैं लेकिन आपके अंदर रह रही आपकी शक्षियत है आपकी आत्मा, आपकी जान और आपकी यादास्त आपकी शक्षियत वह आपकी आत्मा है आपकी जान है अब अगर आप अपना सारा समय अपने श्रीरिक बड़ोतरी के लिए ही गुजार दें आपको देख कर लगता है कि आप बहुत अच्छा खाना खा कर आए हैं आप आज खाना खाना नहीं भूले हैं आप अपने अपको सम्वारना या अपने शिशे को देखना नहीं भूले हैं आप अपने श्रीर की देख बाल करते हैं लेकिन आपकी आत्मिक जुरूरतों का क्या आप अपने अपनी सारी श्रीरिक जुरूरतों को पूरा किया है क्या भोजन है आत्मा के लिए ये है पवित्र बाइबल को पढ़ना यो परमिश्र का वचन है मुझे इसकी प्रवान नहीं है कि आप कौन है लेकिन आप एक विजे में जीवन नहीं बिता सकते हैं अगर आप पवित्र बाइबल को निगलेक्ट करते हैं जब कभी भी कोई व्यक्ति मेरे पास आता है और कहता है कि मेरी दुआओं का जवाब नहीं मिल रहा है मेरे जीवन में कोई विजे नहीं है सफलता नहीं है खुदा का आनद और शांति मेरे जीवन में नहीं है इस किताब में खुदा ने आपके लिए एक संदेश दिया है पढ़िए इसे, समझिए इसे, मनन कीजिए इसके ओपर बाइबल को ऐसे पढ़िए इसे आदर सदिकार के साथ पढ़िए ये एक इंटर्व्यू है खुदा के साथ उमीद के साथ पढ़िए इसे, इसे इस उमीद के साथ पढ़िए कि इन वचनों के द्वारा खुदा आपके साथ बात करें और हो सकता है आप एक वचन पढ़ें आप उसी एक वचन पर मनन करें हो सकता है आप एक अध्याय पढ़ें आप उसे एक अध्याय पर मनन करें इस उमीद के साथ बाइबल को खोलें कि जब कभी भी आप इसे खोलते हैं खुदा के पास आप के लिए कोई संदेश है फिर आप इसे निर्बर होकर पड़ें पवित्र आत्मा की प्रेरेना से ये वचन लिखे गए हैं और पवित्र आत्मा ही इन वचनों को आपको समझा सकता है इन वचनों के बारे में कई बार मेरे जीवन में भी ऐसा हुआ है कि जब मैं किसी वचन को नहीं समझ पाया और मैं अपने गुटनों पर आया और खुदा से कहा और बैबल बंद करके रख दी समय दोए से 15 मिनिट, 20 मिनिट, आदा गंटा हर सुबह ये करिए हर सुबह अपना कमरा चोड़ने से पहले या अपना घर चोड़ने से पहले आदा गंटा प्रातना करें इन वचनों को पड़ें वचनों के उपर मनन करें और मैं आपको कहता हूँ कि आपके दिन पूरी तरह बदल जाएंगे आपके जीवन में आनन्द होगा आपके जीवन में खुशी होगी आपके चेरे पर एक समाइल होगी आपका पूरा जीवन बदल जाएगा आपका वेवहार बदल जाएगा अगर आप इस आदत को डाल लेते हैं कि हर सुबह आप वच्चनों को पड़े और प्रातना करें और फिर अब तीसरी बात कि अगर आप मसीही जीवन जीना चाते हैं तो आपके जीवन में अनुशाशन यानि डिसिप्लन का होना बहुत जुरूरी है मसीही जीवन एक अनुशाशन का जीवन है मसीही जीवन त्याग का और मुश्किलों का जीवन है प्रभ यिश्यों ने कहा कि सक्रा है वहमारग जो जीवन को पहुँचाता है बाइबल हमें बताती है कि मसीही एक सिपाही है जिसे बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा अच्छे सिपाही किनाई मेरे साथ दुख उठा पॉलस ने तिमोथिय से कहा था हमें अपने दिमाग को डिसिप्लिन करना पड़ेगा जो चीजे हम पढ़ते हैं, जो चीजे हम सोचते हैं हमें हर तरह के बुरे खयाल को अपने जीवन से जब भी आता है उसी वक्त निकालना है हमारा दिमाग डिसिप्लिन होना चाहिए ताकि हम किसी पुरी बेकार चीजों को ना बढ़े दिमाग को डिसिप्लिन करना हमारे आत्मिक जीवन को बढ़ाएगा टीवी के ओपर गलत प्रोग्राम या गलत चीजों को देखते हुए हम अपने समय को बरबाद नहीं करते हैं हम अपने मन को बिगार चीजों से नहीं बरते हैं हमारा दिमाग डिसिप्लिन्ड है हमारी जुपान भी अनुशाशन में है हमारा समय अनुशाशन में है हम समय को लाब दाइक मनाते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि दिन बुरे हैं ये जो वक्त प्रमिशी ने हमें दिया है जो समय खुदा ने हमें दिया है इस समय को मिरबाद नहीं कर सकते क्योंकि ये कभी वापिस नहीं आएगा ये समय लोटकर कभी वापिस नहीं आएगा ये समय मसीह कुस मर्पित होना जाहिए मेरा जीवन अनुशाशन में होना जाहिए तो देखिए हमारे जीने के तरीके में कितना काम अनुशाशन है कितना काम अनुशाषन है हमारे मसीही अनुपरों में और मसीही जीवन में और यही कारण है कि हजारों मसीही आज असाफल है क्योंकि हमारे जीवन में डिसिप्लन नहीं है अब चौती और आखरी बात कि एक मसीही का काम है कि वैं यिशु मसीही का गवाहा बने अब आप गवाह कैसे बनते हैं आपके जीने का तरीका भी एक गवाही है उसकुराहट प्यार नमर्ता और बलाई करके आप यशु के गवाह बनते हैं अगर आप एक बदलाव वाला जीवन जीदे हैं जिसमें प्रभी यशु मसी आपके अंदर रहता है और प्रभी यशु मसी आपके जीवन के जिरिये से लोगों को दिखाई देंगे और लोग आपके तरफ गर्शित होंगे और पूशेंगे कि इसका रहसे क्या है और आप कहेंगे कि मैं प्रभी यशु को जानता हूँ और तब आपके पास अवसर होगा कि आप उन्हें प्रभी यशु के बारे में बताएं अपने घर में गवाहा बने अपने काम में गवाहा बने हम काम में आलसी होने के लिए बुलाए नहीं गए हैं पवित्र आत्मा की प्रेणा से हमें यशु के गवाहा बनना है और अपने काम करने के तरीके से अपनी कवाही को जाहिर करना है अगर आप किसी फैक्टरी में काम करते हैं तो इसे एमान तारी से करें जैसे कि आप खुदा के लिए काम कर रहे हैं आप किसी कंपनी के लिए या किसी यूनियन के लिए काम नहीं करते हैं वरन आप काम करते हैं खुदा के लिए, अगर आप कर्ण चारी हैं तो आप मसीह के लिए काम करते हैं, उसी के प्रतिय अप जिम्यदार है अगर आप एक सच्चे मसीह हैं, बाइबल बताती है कि मसीह लोग यहाँ पर सिर्फ मुसाफिर हैं, हम प्रभी इशु के राज़ दू अपने चारों तरफ हम देखते हैं जूट, पाखंड और बेवफाई, और लालसा, संसार में हर आदमी आज बौतिकवाद यानि मिटिरियलिज्म की तरफ भाग रहा है, वो अपना जीवन प्रविश्यो को दें और उसे अपने जीवन में रहने दें और वो आपके जीवन से चमकेगा और आप उसके गवाहा बनेंगे, अपने समाज में नमक बनें, अपने समाज में रोष्णी बनें, ताके लोग चांच आएं कि आप मसी यसो के साथ खड़े हैं, एक साफ, पवित्र, भलाई और नमरता वाला जीवन वैतीत करें, आज रात मैं आपसे पूछना च मैं आज रात आप से पूछ रहा हूँ कि क्या आपने प्रभू यिसो मसी principle को पहना है, क्या है आपके जीवन में कोई बदलाव आया है, मसी के पिछे चलने की जणोदी को क्या आपने सविकार किया है, क्या उसके प्रतिया वफादारी से जीवन बिता रहे हैं, आगर नहीं तो आज रात आप ये शुरू कर सकते हैं हाँ अभी बिल्कुल अभी आप कहिए कि प्रभू मैं अपना जीवन आपको देता हूँ मैं अपना हिर्दे आपको देता हूँ मैं अपनी आत्मा आपको देता हूँ मैं चाहता हूँ कि प्रभू आप मेरे जीवन में आएं और मेरे कुनाहों को और मेरी गल्टियों को माफ करें मैं आपके पीशे चलना और आपकी सेवा करना चाहता हूँ मैं निस्चे करना चाहता हूँ कि मेरे कुनाहों माफ हुए और मैं स्वर्ग में जा रहा हूँ मैं अपने परिवार में और अपने जीवन में बदलाव को देखना चाहता हूँ मैं बदलाव को चाहता हूँ जहां मैं काम करता हूँ मैं अपनी जिन्दगी प्रभी उश्व को समर्पित करता हूँ मैं मसी यसु का कवाहा बनना चाहता हूँ मैं उसके आनद और खुशी को चाहता हूँ कितने लोग मसी होने का दावा करते हैं लेकिन उनके जिन्दगी में मसी की शांती नहीं है उनके जीवन में उनके जीवन में वो प्यार नहीं है मसीह के साथ उनका को रिष्टा नहीं है बहुत जल्द वैं गुसा हो जाते हैं वैं नमर नहीं है इर्खा और कमंड के साथ वैं भरी हुए है मैं आपको बताना चाता हूँ कि मसीह जीवन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है आज अपना जीवन प्रभी उश्व को दें और ये रिस्चे करें कि वैं आपके हिर्दे में रहता है आप मैंसे कुछ लोग मसीवन पहली बार देने जा रहे हैं और बाकी लोग अपना जीवन आज प्रभी उश्व को फिर से समर्पित करें कहिए आज रात की प्रभी मैं अपना जीवन आपको फिर से समर्पित करता हूँ मुझे नया बना दो कहिए कि मैं अपने आपको आपके हाथों में सौंबता हूँ इस जेगा पर खुदा सैंकडो हजारों के साथ बात कर रहा है आज आप सब आज आईए और पस्चाताब करके प्रभी शुमसी को ग्रैंड कीजिए और कहिए कि मैं अपने जीवन की नई शुरुवात करने जा रहा हूँ मैं अपनी गलतियों को अपने गुनाहों को मसीह की क्रूस के पास लाता हूँ मैं अपना सब कुछ मेरे उदार करता के हाथों में दे देता हूँ मैं आप से कहता हूँ कि आगे आए इस बिल्डिंग से अपने शीटों से उठकर मैं कहता हूँ कि आप सब आगे आए उपर से बाल कोनी से आप सब नीचे आए और यहां एक लाइन में खड़े हो जाए और शान्ती के साथ कहिए कि मैं अपना आप मसीह को समर्पित करता हूँ कि मैं अपना आप से बाल को समर्पित करता हूँ